सतगुरु की साजी निवाजी प्यारी साध संगत जी, प्यार और सत्कार से कहना Dhan nirankar ji. साध संगत जी, जैसा कि आप सभी को पता है, आज हमारे वक्त के satguru mata Sudiksha ji maharaj का जन्मदिन है। satguru mata Sudiksha ji maharaj के जन्म दिवस की दासी सभी को लख लख बधाई देती है, सारे संसार को लख लख बधाई देती है और सतगुरु माता जी के चरणों से यही आशीर्वाद मांगती है कि हे सच्चे पातशाह, जिस तरह आप जी हमें कदम कदम पर चलना सिखा रहे हैं, जिस तरह आप जी हमें ये आध्यात्मिक शिक्षाएं दे रहे हैं, हम इन पर चलते चले जाएं। यही आप जी के जन्मदिन का उपहार होगा। साध संगत जी, satguru mata Sudiksha ji maharaj के चरणों में हम आशीर्वाद मांगते हुए दासी सतगुरु माता जी के जन्म दिवस पर ही विशेष विचार रखने जा रही है। आप जी परवान करें, अगर कोई गलती हो जाए तो क्षमा करें। satguru mata Sudiksha ji maharaj का जीवन और इनकी शिक्षाएं आज मानव मात्र को मर्यादा अनुशासन में रहकर भक्ति भरा जीवन जीने की प्रेरणा दे रहे हैं। 16 जुलाई 2018 को satguru mata Savinder Hardev ji maharaj ने satguru mata Sudiksha ji maharaj को सतगुरु रूप में घोषित किया और साध संगत के सामने 17 जुलाई 2018 को तिलक लगाकर सतगुरु के आसन पर विराजमान करते हुए कहा, हम बाबा जी के कार्यों को पूरा करेंगे। उस दिन से satguru mata Sudiksha ji maharaj दिन रात अपने आप को मानवता की सेवा में अर्पित किए हुए हैं। परम पूजनीय satguru mata Sudiksha ji maharaj का जन्म 13 मार्च 1985 को पिता बाबा हरदेव सिंह जी और माता सविंदर जी के घर संत निरंकारी कॉलोनी दिल्ली में हुआ। बचपन में इन्हें माता पिता और दादा दादी निरंकारी राजमाता जी, नाना गुरमुख सिंह जी और नानी मदन कौर जी का भरपूर प्यार दुलार मिला और इनकी देखभाल में ही वे बड़ी हुई। बचपन में ही इनमें विनम्रता, निष्काम सेवा भावना और भक्ति और विश्वास के सुंदर गुण मौजूद थे। बाबा हरदेव सिंह जी के निरंकार में लीन होने के बाद satguru mata Savinder Hardev ji maharaj ने sant nirankari mission की बागडोर संभाली और पूज्य सुदीक्षा जी को मिशन के दूर देश विभाग के कार्यों को संभालने की महत्वपूर्ण जिम्मेदारी सौंपी। पूज्य रमेश चांदना जी, जो अब हमारे राजपिता जी हैं, पूजनीय निरंकारी राजपिता रमेश चांदना जी सतगुरु माता सुदीक्षा जी के विनम्र भावी जीवन साथी हैं, जो पूरी तरह से आध्यात्मिकता के प्रति समर्पित हैं। उनका पूर्ण समर्पण और सहज स्वभाव मिशन के लिए एक अक्षुण्ण पूंजी और शक्ति है। नए युग की शुरुआत में sant nirankari mission शांति और सामंजस्यपूर्ण विश्व की आशा को जीवंत कर रहा है और सतगुरु माता सुदीक्षा जी के पावन मार्गदर्शन में शांति और सद्भाव से युक्त विश्व का निर्माण हो रहा है। सतगुरु माता सुदीक्षा जी की शिक्षाएं प्रेरणा से भरी हुई हैं। आप ये चाहते हैं कि भक्ति करते हुए भगत कभी भी भक्ति की मर्यादा से भटक भटके ना और हमेशा गुरुमत का पालन करे। मर्यादा अनुशासन में रहकर की गई सेवा और भक्तों वाले गुण ही भक्तों को भगत शिरोमणि का गौरव प्रदान करते हैं। भक्ति करते हुए हर भगत हमेशा यही कोशिश करता है कि उसके द्वारा गुरु की आज्ञा सत सत कर मानी जाए, वह भी बिना किसी किंतु परंतु के, क्योंकि गुरुमत की मर्यादा में ही भक्ति का असली आनंद है। सतगुरु माता सुदीक्षा जी स्पष्ट रूप से भक्तों को समझाते हुए कहते हैं कि हम हर पल इस निरंकार को याद रखें। हमें यह भी याद रहे कि निरंकार हमें हर पल देख रहा है। भक्ति में डर भी जरूरी है, क्योंकि डर के बिना भक्ति नहीं हो सकती। परमात्मा प्रेम स्वरूप है। यह प्रेम जीवन में तभी उतरता है जब मन में प्रभु का भय भी हो और प्यार भी हो। आज लोग जुबान से तो परमात्मा का जिक्र करते हैं, लेकिन मन से परमात्मा का भय गायब है। जिक्रे खुदा तो है मगर खौफे खुदा नहीं। भगत के लिए सबसे अच्छा समय वही होता है जब उसका सिर सतगुरु के चरणों में झुकता है। उस समय भगत के लिए संसार लुप्त हो जाता है और रह जाते हैं केवल गुरु और शिष्य। अब अगर सत्संग में आकर भी हलचल है, लाइनों को तोड़कर आगे निकल जाने की लालसा है, तो गुरु दर्शन का फल है वड्डा का संपूर्ण लाभ कहाँ लिया जा रहा है। ऐसा न हो कि हमारा मन कहीं लगा हो और शीश कहीं और झुका हो। सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज फरमाते हैं, मिशन एक साफ चादर के रूप में है, हम कुछ भी ऐसा न करें जिससे मिशन पर कोई दाग लगे। इसी प्रकार समय का जीवन में बहुत महत्व है, इसलिए समय का हमेशा सदुपयोग हो। सत्संग के समय का भी समय पर सत्संग शुरू हो और समय पर संपन्न हो। सतगुरु माता सुदीक्षा जी कर्म के प्रति गंभीर हैं और गुरसिखों से भी वे ऐसी ही अपेक्षा रखती हैं। कार्य के प्रति गंभीरता का एहसास हमेशा बना रहना चाहिए, तभी अच्छे रिजल्ट प्राप्त होंगे।
किसी भी क्लास में मोबाइल लाने की अनुमति नहीं होती, पर सत्संग में मोबाइल लाने की हमारी चाहत बार बार मना करने पर भी समाप्त नहीं होती। सतगुरु माता जी चाहते हैं कि सत्संग के समय सत्संग ही किया जाए। जब ध्यान मोबाइल में ही लगा होगा तो स्वयं का ध्यान तो बटेगा ही, आसपास बैठे संत जनों का भी ध्यान भंग होगा और निरंकार के साथ जुड़ी उनकी लीव भी टूटेगी। मर्यादा और अनुशासन जीवन का अभिन्न अंग है। सतगुरु माता सुदीक्षा जी मर्यादा और अनुशासन के प्रति जागरूक रहने की प्रेरणा देते हैं। सत्संग में आकर गीतों, प्रवचनों और गुरु दर्शनों का आनंद लेते समय भी अगर मन कहीं है और कहीं और है तो गुरु दर्शनों का पूर्ण आनंद कहाँ मिलेगा। इसके लिए तो मन को पूरी तरह हरि के संग लगाना होगा। जिस प्रकार सोने का छोटा सा अंश भी बहुमूल्य होता है, इसी तरह सत्संग की आधी से आधी घड़ी और इसका पल पल महत्वपूर्ण होता है। जब बहुमूल्य भोजन का एक एक निवाला या जीवनदायी जल का एक एक घूंट हमारी भूख प्यास मिटाने के लिए इतना उपयोगी है, तो संपूर्ण भोजन और जल तो उपयोगी होगा ही। इसका भाव यही है कि हमें सत्संग के पल पल का लाभ लेना है। सत्संग भी हमें पूरी तरह से लगन से करनी है। देर से आने या बाद में सुमरन धुनी को बीच में ही छोड़कर उठ जाने से भला पूरा लाभ कहाँ मिल पाएगा। सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज इस ओर भी भक्तों को सचेत रखना चाहते हैं। सतगुरु माता सुदीक्षा जी में समत्व और अपनत्व भाव कूट कूट कर भरा हुआ है। आपने लंगर भी शालीनता और श्रद्धा से बनाने, परोसने व ग्रहण करने की शिक्षा दी है। हमेशा संगत और लंगर को पावनता और उत्तमता की ओर ध्यान दिलाया और आचरण की शुद्धता और व्यवहार की सहजता के प्रति भी सतगुरु माता जी यही कहते हैं कि हम सबको एक एक निरंकारी को अब एक चलता फिरता प्रचार का रूप बनना है। मुंबई में महाराष्ट्र के 52 प्रादेशिक संत समागम के दूसरे दिन सेवा दल रैली के दौरान सतगुरु माता जी स्वयं मंच पर खड़े होकर सेवा दल का अभिवादन स्वीकार करते नजर आए और मार्चिंग गीत के दौरान जब हम हैं सेवादार का उच्चारण हुआ तो सतगुरु माता जी ने उत्साहपूर्वक हवा में हाथ लहराकर सेवा दल में अभूतपूर्व जोश भर दिया। आसपास उपस्थित पदाधिकारी व संगतें भी इसमें शामिल हो गई। इस प्रकार उन्होंने सेवा को सलाम करके सेवा करने वालों का अभिनंदन किया। 17 नवंबर 2018 को समालखा हरियाणा में रोशन मीनार की सबसे बड़ी मानव आकृति बनाने के समय भी सतगुरु माता जी का हर कदम भक्तों में जोश भरता रहा और इन्हीं के मार्गदर्शन और प्रेरणा के कारण ही 18,770 स्वयं सेवकों ने Guinness book of world record में यह उपलब्धि दर्ज कराने में सफलता अचीव की। नवंबर 2018 में समालखा में आयोजित इकहत्तरवें वार्षिक संत समागम की तैयारियों में प्राण डालकर उन्हें समय पर पूर्ण करने वाली सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज का उत्साह और जज्बा देखते ही बनता था। दिन रात स्वयं उपस्थित रहकर सतगुरु माता जी मार्गदर्शन देते रहे और सभी भक्तों का उत्साह कायम रखा। सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज ने निरंकारी यूथ फोरम को नया क्लेवर प्रदान करते हुए एनवाईएस की सुंदर श्रृंखला आरंभ की। दिल्ली, मुंबई, बेंगलोर, हैदराबाद आदि स्थानों पर सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज के सानिध्य में आयोजित एनवाईएस में युवाओं का उत्साह और अध्यात्म को समझने व धारण करने की लगन देखी गई। सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज ने सतगुरु रूप में प्रकट होने के बाद से दिल्ली की अनेक ब्रांचों में सुबह सवेरे पहुंचकर नई जागृति प्रदान की और यही शिक्षा दी कि सत्संग भवनों में होने वाली सुबह की संगतों में सभी पूरी लगन व श्रद्धा से शामिल होकर सारी खुशियां हासिल करें। सतगुरु माता सुदीक्षा जी महाराज का युग युवाओं में जोश भरने का युग है। यह बुजुर्गों के सम्मान का युग है। यह सेवा सिमरन सत्संग के उत्सर्ग का युग है। इनके तेज कदमों के पीछे चलने के लिए हमें भी तेज चलना होगा, संभल कर चलना होगा। इसी से हमारा जीवन आनंदमय बनेगा। सतगुरु कृपा के सागर और मानव रूप में साक्षात श्री हरि ही हैं। सतगुरु के लिए कहा गया है, बंदो गुरु पद कंज कृपा सिंधु नर रूप हरि। सतगुरु के वचन महामोह रूपी घने अंधेरे को नष्ट करने के लिए सूर्य की किरणों के समान है। सतगुरु से गुरसिख को गुरमत की शिक्षा मिलती है, जो मानव का मन बदलती है। झूठ में जीने वाले इंसान को सच्चाई के रास्ते पर सतगुरु की शिक्षा ही चलाती है। सतगुरु की शिक्षा मानव के लिए मुरझाए जीवन में संजीवनी बूटी के समान है, जिसे प्राप्त करके गुरसिख आनंद से अपना जीवन जीता है। सतगुरु की शिक्षा लोक परलोक दोनों को संवारती है। सतगुरु भगत का जीवन भक्ति के रंग में रंग देता है। उसे संसार के फीके रंगों का पता ही तब चलता है जब सच्चाई का, इस बेरूपे बेरंगे निरंकार का पता चलता है। सतगुरु की कृपा से इसके जीवन में ज्ञान के आनंद का सूर्य प्रकट होता है।
भक्ति का पक्का रंग भगत को अमरत्व प्रदान करता है। शरीर के मोह और जीवन की चंचलता से ऊपर उठकर हमेशा कायम रहने वाले अचल अडोल परमात्मा के साथ जोड़ता है। संसार के साथ जुड़ाव में अस्थिरता है, आनंद और ठहराव तो कायम दायम इस निरंकार के साथ जुड़ने में ही है। सतगुरु माता जी गुरसिखों को अलर्ट करते हुए कहते हैं कि सत्संग की बातें ध्यान से सुनकर ग्रहण तो कर रहे हैं, पर ये बातें सिर्फ सत्संग तक ही सीमित नहीं रखनी है, बल्कि घरों में जाकर जो सीखा है उसे कर्म रूप में भी धारण करना है। हमें यह हमेशा याद रहे कि सतगुरु जैसा इस दुनिया में हमारा कोई मित्र नहीं है। सतगुरु संसार की प्रीत रीत से ऊपर है सतगुरु की प्रीत। जिसे गुरु की मित्रता प्राप्त हो गई उसकी कभी हार नहीं होती। गुरु ही संसार में हमारा सबसे बड़ा हितैषी है। गुरु ही भवसागर से पार लगाने वाला है। गुरु को समदर्शी कहा गया है। समदर्शी है नाम तिहारो। गुरु की नज़र में ना कोई निर्धन है, ना कोई धनवान है, ना कोई बलहीन है, ना कोई बलवान है। गुरु सबका है और गुरु की शिक्षा भी यही है कि स्वयं भी सत्य के साथ जुड़ना है और ज्ञान की इस रोशनी को सभी तक पहुंचाना है। इस प्रभु को जानना भर ही काफी नहीं है, इसके साथ अपने मन की तार हमेशा जोड़े रखनी भी जरूरी है। इंसान संसार के साथ तो पूरी शक्ति से जुड़ता है, लेकिन जिसके कारण देखने, सुनने, समझने और श्वासों के गतिमान रहने की शक्ति मिली है, जो रोम रोम में शक्ति का संचार कर रहा है, उससे जुड़ने के प्रति यह सजग नहीं होता। गुरु की शिक्षा सजगता भी प्रदान करती है और इस ओर लगातार अलर्ट रहने की प्रेरणा भी देती है। गुरु का सबसे बड़ा उपकार यही है कि जो मन संसार के साथ, झूठ के साथ, परिवर्तनशील के साथ जुड़ा था, उसे शाश्वत, अचल, अटल, अविनाशी निरंकार के साथ जोड़ दिया। अपनी इस करुणा के बदले गुरु शिष्य से कुछ लेते नहीं हैं। यह इनकी बहुत ही हम पर बहुत ही बड़ी कृपा है। यह कृपा गुरु के शरीर के माध्यम से ही मिलती है। इसलिए जब सतगुरु से सच का बोध मिल जाता है और इस बोध की जानकारी हो जाती है, तो फिर भगत अंतर मन से सतगुरु के प्रति कृतज्ञ उठता है। गुरसिख गुरु की शिक्षा के एक एक शब्द को ध्यान से सुनता है और उसे दिल में बसाता चला जाता है और यही अरदास करता है कि सच्चे पातशाह, जिस तरह आप जिन्हें चरणों से लगाया है, इसी तरह हमें चरणों से लगाए रखना, हम मर्यादा और अनुशासन में रहकर सेवा सिमरन सत्संग करते चले जाएं, संत मति को धारण करते चले जाएं, इस सच के साथ हमेशा जुड़े रहें जो सत्य हमें सतगुरु ने दिखाया है। सतगुरु के उपकारों का बदला हम कभी भी नहीं चुका सकते हैं। उपकार किया जो सतगुरु ने शब्दों में सुनाया जा नहीं सकता, हम सारी उम्र भी देते रहे ये कर्ज चुकाया जा नहीं सकता। साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji.